हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास टेंथ SST में चैप्टर नंबर टू का पार्ट फाइव। अगर अभी तक आप पार्ट फोर विजिट नहीं किया हो तो इस कार्ड पर क्लिक करके पार्ट फोर विजिट कर सकते हैं। पार्ट फाइव में अपन मुगल सल्तनत जो है उसको आगे करेंगे। पार्ट फोर में भी अपन मुगल सल्तनत कर रहे थे, जिसमें अपन ने बाबर, हुमायूं और अकबर के बारे में कर लिया था। आगे बढ़ने से पहले मैं एक आपको करेक्शन बता देता हूं। जब अपन ने पार्ट फोर किया था तो उसमें मैंने ऐसे बोला था कि बाबर के फादर का नेम था जहीरुद्दीन मोहम्मद। एक्चुअल में वो मैंने गलती से बोल दिया, बाबर का ही नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद, तो वो आप एक करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं। देखो जो नेक्स्ट अपने रूलर है वो है Jahangir. Jahangir जो है वो अकबर का सन और उसका सक्सेसर था। उसका नाम सलीम भी रखा गया, और सलीम जो नाम है वो क्यों रखा गया था, वो शेख सलीम चिश्ती, उनकी ब्लेसिंग्स के लिए उसका नाम क्या रखा गया था, सलीम रखा गया था, मतलब उनके नाम पे रखा गया उसका नाम सलीम। एक Jahangir जो है उसको मनसब था ट्वेल्व थाउजेंड का। अब देखो ये मनसब क्या होता है, देखो तो जो अकबर था उसके मिलिट्री सिस्टम में क्या था, मनसब सिस्टम था। बोले तो मनसबदार होते थे। मनसब का मतलब समझ सकते हैं अपने रैंक। तो वहां पर क्या होता था, रैंकिंग सिस्टम होता था, जिसकी जितनी ज्यादा रैंकिंग होती थी वो उतना हायर मनसब होता था, ठीक है। और हर मनसबदार को खुद की अपनी एक आर्मी बनाने की फ्रीडम होती थी, वो खुद अपने नीचे हॉर्समैन वगैरह ये सब रख सकता था। तो जो Jahangir है ऑब्वियस थिंग है वो क्या था, युवराज था, तो उसका जो मनसब था वो ज्यादा ही होगा, तो ट्वेल्व थाउजेंड मनसब था, और वो मिलिट्री में काम करता था किसके, अकबर के टाइम पे। सलीम जो है उसने अकबर के जो अंतिम वक्त थे उस समय अकबर के अगेंस्ट में क्या किया था, रिवॉल्ट भी किया था 1599 में। और फिर इस रिवॉल्ट को कंट्रोल करने के लिए अकबर ने अबुल फजल को क्या भेजा था, लेकिन सलीम ने उसको मरवा दिया था किसी के हाथों में 1602 में। इसके बाद सलीम ने जो है वो अपने आप को टाइटल दिया था नूरुद्दीन मोहम्मद बादशाह, ठीक है। और फाइनली 1605 में अकबर की डेथ के बाद में उसे अपना क्या मिल गया, थ्रोन भी मिल गया और वो बादशाह भी बन गया। He build a peacock throne और तख्त ए तोस, ठीक है। देखो आगे बढ़ने से पहले अपन क्या करते हैं, कुछ जो है किरदार के नाम आएंगे या कुछ पर्सन्स है उनके नाम आएंगे जो आपको समझ लेने हैं। तो Jahangir की तीन वाइफ जो मानबाई, जगत गोसाई और मेहरू निसा, इसके मेहरू निसा के बारे में आपके बुक में दे रखा है, इन दो का नाम नहीं दे रखा तो आप चाहो तो मत लर्न करना, लेकिन आप अच्छे से समझ पाएंगे। देखो ध्यान से सुनना।
मान भाई जो थे उनसे और Jahangir से एक लड़का था जिसका नाम था खुसरो, और जगत गोसाई जो थे उससे और Jahangir से एक लड़का था खुर्रम, और ये खुर्रम जो है वही बाद में किसके नाम से जाना गया, Shahjahan के नाम से। तो Shahjahan जो था वो Jahangir और जगत गोसाई का लड़का था। Jahangir की एक और वाइफ थी जो थी मेहरुनिसा, वो बेसिकली विडो थी, बाद में Jahangir ने उससे शादी की, और Jahangir ने ही उसे दो और नाम दिए थे, नूर जहां और नूर महल। ठीक है, इसके बारे में आपकी बुक में है तो इसको अच्छे से याद रखें। अब देखो इन सब के बारे में बताने का कारण, सबसे पहले अपन चलते हैं खुसरो पे। तो खुसरो जो था वो जो था उसने Jahangir के खिलाफ क्या किया था, रिवॉल्ट कर दिया। और जो सिख फिफ्थ सिख गुरु थे अर्जुन देव, उन्होंने इसका सपोर्ट किया था, इसलिए Jahangir ने उनको क्या कर दी, मौत की सजा सुना दी थी। तो आपकी बुक में यह दे रखा है कि Jahangir killed fifth Sikh Guru Arjun Dev was sentence to death. अब क्यों किया था, उसका कारण था कि उसने खुसरो को क्या किया था, सपोर्ट किया था, और खुसरो कौन था, खुसरो Jahangir का ही लड़का था। तो एक चीज ये तो क्लियर हुई। दूसरा, Jahangir का दूसरा लड़का था खुर्रम, जो कि बाद में Shahjahan, और यही नेक्स्ट जो होगा वो क्या होगा, बादशाह होगा। तो ये आपको याद रखना है। अब मेहरुनिसा के बारे में आपकी बुक में दे रखा है, इसके दो नाम और है, ये भी याद रखने हैं, नूर जहां और नूर महल। एक चीज जो याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि मेहरुनिसा का भाई था जिसका नाम था असाफ खान, ठीक है, और उसकी लड़की जो थी वो थी अर्जुमंद बानो बेगम, जो ही बाद में किस नाम से जानी गई, मुमताज महल। और आप सब जानते हैं इसकी जो शादी थी वो किससे हुई, जो था Shahjahan से हुई थी। तो Shahjahan का जो शादी हुई थी वो किससे हुई थी, अर्जुमंद बेगम से, और वो किसकी लड़की थी, असफ खान से, और असफ खान किसका भाई था, मेहरुनिसा का। तो ये जो आप रिलेशन है वो अच्छे से याद रखें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नूरजहां जो थी उसने उसको जो है पादशाह बेगम, या आपकी बुक में लिखा हुआ है बादशाह बेगम। बेसिकली ये दूसरी लैंग्वेज में एक्चुअल जो आपको कोई और अगर हिस्ट्री की बुक देखोगे तो उसमें वर्ड है पादशाह बेगम, अपनी बुक में ये लिखा हुआ है बादशाह बेगम, तो जो है अपन लर्न कर लेते हैं। एक चीज और याद रखनी है कि Jahangir के समय ब्रिटिश एम्बेसडर कैप्टन हॉकिंग्स और सर थॉमस रॉय, इन्होंने Jahangir के कोर्ट को क्या किया था, विजिट किया था, और Jahangir की डेथ हो गई थी 1627 में, ठीक है। तो ये Jahangir के बारे में थे। नेक्स्ट जो है वो है Shahjahan. Shahjahan जो था वो सन एंड सक्सेसर था किसका, Jahangir का। उसका चाइल्डहुड नेम क्या था, खुर्रम, ये मैं आपको बता चुका हूँ। उसकी वाइफ कौन सी थी, अर्जुमंद बानो बेगम, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, जिसका नाम क्या था, मुमताज महल। और इसका फादर इन लो बोले तो ससुर कौन था, असफ खान। अब देखो अपने यहाँ Shahjahan का जो टाइम पीरियड दे रखा है वो दे रखा है 1627 से 1658, जबकि अपनी बुक में दे रखा है कि कोरोनेशन जो है इसका 1628 में। तो ये क्या माजरा है, तो ये देखो 1627 में जब Jahangir की डेथ हो गई थी, उसके बाद में Jahangir के जो और भी बच्चे थे और वो और वो सब मिलके क्या मतलब नेक्स्ट जो सुल्तान है वो बनना चाह रहे थे। तो खुसरो का जो लड़का था, खुसरो कौन था? खुसरो मैंने आपको बताया था Jahangir का एक और लड़का था जिसने Jahangir के खिलाफ क्या की थी, रिवॉल्ट की थी। उसका एक लड़का था जिसका नाम था दाबर बख्श। क्या नाम था? दाबर बख्श, ठीक है। और ये जो दाबर बख्श है इसको Shahjahan उस समय कहीं और था, तो दाबर बख्श को फोर टू फाइव मंथ के लिए क्या बनाया जाता है, किंग भी बनाया जाता है। मतलब किंग बनाया जाता है ये सोच के नहीं बनाया जाता कि वो फोर टू फाइव मंथ रहेगा, लेकिन उसे किंग बनाया जाता है, बोले तो बादशाह बनाया जाता है। फिर जब Shahjahan वापस आता है तो उस समय उसके आने से पहले असफ खान जो इसका फादर इन लॉ था वो खुसरो को, खुसरो के बच्चे को भी मरवा देता है और जो और भी कंटेनर, कंटेंडर होते हैं उन सबको भी मरवा देता है और जो रास्ता है Shahjahan के लिए क्लियर कर देता है। और इसी वजह से ये सब जो छः सात महीने का टाइम लगा, इसी वजह से 1627 में Shahjahan जो था वो बादशाह नहीं बना था। उसका कोरोनेशन कब हुआ था? 1628 में हुआ था। यही वजह है कि यहाँ और यहाँ इसमें टाइम में फ़र्क है। तो 1627 में Jahangir की डेथ तो हुई थी, लेकिन उस समय Shahjahan नहीं बना था। यही वजह है कि कुछ बुक ये लिखती है कि 1628 से 1658 ये इसका टाइम पीरियड था। जो भी है आपको समझ में आ ही गया होगा। इनिशियल रिवॉल्ट के बारे में देखते हैं कि जब ये नया नया जब Shahjahan जो है वो बादशाह बना तो कौन कौन से रिवॉल्ट हुए। तो एक तो आपको याद रखना है खानजहां लोदी और एक जू, जुझार सिंह, ये दो जो थे, और जुझार सिंह कहाँ का था? बुंदेला का। इन दोनों ने इसको क्या, इसके खिलाफ क्या किए, रिवॉल्ट किए थे, विद्रोह किए थे, और जो इसने सक्सेसफुली क्या किए, काउंटर भी किए थे। Shahjahan जो है उसने पुर्तगीज जो पुर्तगाल के थे लोग, उन्होंने हुगली जो होती है आपको पता होगा, हुगली एक अपने कोलकाता में रिवर, उसके आसपास का इलाका जो है उन्होंने पोर्तुगीज ने एक तरीके से थोड़ा बहुत ऑक्यूपाई कर लिया था और वहाँ पर वो अपनी मनमानी करने लगे, तो Shahjahan ने उनको भी हरा दिया था, ठीक है। तो ये कुछ इसके स्टार्टिंग के टाइम पीरियड में 28 में, 1628 में इसका कोरोनेशन हुआ, उसी साल इन दोनों ने रिवॉल्ट किया। ये रिवॉल्ट 3-4 साल चला, जो इसने बाद में जो है वो सक्सेसफुली काउंटर किया। उसके कुछ दिन बाद में, कुछ टाइम के बाद में ये पोर्तुगीज जो था उनको भी इसने डिफेक्ट किया। तो ये जो सरी सरू के क्या थे, स्टार्टिंग के कुछ रिवॉल्ट थे। अब इसके किंगडम एक्सपांशन को देखते हैं। तो Shahjahan ने जो पहले से जो अच्छा सा बड़ा सा किंगडम था उसमें और किसको मर्ज किया, अहमदनगर को, ठीक है। और उसने बीजापुर जो सुल्तान था आदिल शाह उसको भी डिफेक्ट किया।
अब आगे बढ़ने से पहले जो आगे की स्टोरी है उसे समझने से पहले आपको ये समझ लेना चाहिए कि Shahjahan जो है उसके चार लड़के थे, दारा शिकोह और Aurangzeb जो वाइस राय था दक्कन का। वैसे ये सारे के सारे कहीं ना कहीं के वॉइस रॉय थे, लेकिन अपन को Aurangzeb के बारे में आगे पढ़ना आप सब जानते हैं। नेक्स्ट जो बादशाह था Aurangzeb ही होने वाला है। तो जो सन कौन कौन से थे, दारा शिकोह, Aurangzeb, मुराद बख्श और सुजा, ये सब थे, ठीक है। अब इन सब में से Aurangzeb कैसे किंग बना इसकी भी अपनी एक कहानी है जो अपन देखते हैं। पहले आप ये नोट कर लीजिए। देखो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा इन सब का सुनाता हूं किस्सा, जिससे आपको ये सब क्लियर होगा कि जो Shahjahan जो है वो चाहता था कि दारा सिखोई सिखो जो है वो क्या बने, नेक्स्ट जो है वो बादशाह बने। वो अपना सक्सेसर भी उसे अनाउंस कर चुका था। जब Shahjahan जो है थोड़ा बहुत बीमार वगैरह रहने लगा तो इन सब चारों भाइयों को लगने लगा कि भाई अब तो दारा शिकोह जो है वो क्या बन जाएगा सक्सेसर। तो उन सब के बीच में आपस में वॉर स्टार्ट होने लगी, जिसे सक्सेशन बैटल्स बोला गया, ठीक है। और सारी सक्सेशन बैटल्स के नाम में आपकी बुक में सिर्फ एक ही सक्सेशन बैटल का नाम दे रखा है। तो Aurangzeb था, उसने जो है सबसे पहले तो शाह शुजा जो था उसको हरा दिया था, ठीक है, और उसको मरवा भी डाला। और जो दारा शिकोह है, जो इसके साथ भी बहुत सारी बैटल हुई थी और हर बैटल में जीता Aurangzeb ही था। और लास्ट में ये Aurangzeb उसको किसको करता है, इसको सा ये जो अपने दारा शिकोह है इसको हरा भी देता है और मरवा भी देता है, किसमें, बैटल ऑफ धर्मात में। तो ये एक आपको याद रखनी है, सिर्फ ये एक ही सक्सेशन जो बैटल है वो दे रखी है आपके बुक में। तो बैटल ऑफ धर्मात जो है वो एक सक्सेशन बैटल थी, किसके बीच में, दारा शिकोह और Aurangzeb के बीच में, जिसमें कौन जीता था, Aurangzeb जीता था। एक और, एक और बात भाई था मुराद बख्श, तो उसको जो है Aurangzeb ने पागल बनाया। पहले तो बोला कि भाई अपन दोनों मिलकर क्या करेंगे, लड़ते हैं किसके साथ, दारा शिकोह के साथ, और बैटल ऑफ धर्मात में वो मिलके लड़े थे। और बाद में बोला, बाद में जो है वो अपने उसने ट्रीटी तोड़ दी और उसको क्या किया, मुराद बख्श को बंदी बना लिया और बाद में उसको भी मरवा डाला। तो बेसिकली Aurangzeb ने अपने सारे भाइयों को मार दिया और खुद जो है वो क्या बन गया था, अ, किंग बन गया था। और उसने क्या किया, जब ये बैटल ऑफ धर्मात के बाद में वो जब जीत गया तो 1657 में उसने Shahjahan को क्या कर दिया, बंदी बना लिया। हालाँकि उसके साथ कोई मिसबिहेव वगैरह नहीं किया, उसको बंदी बनाकर आगरा के फोर्ट में क्या कर दिया, बंद कर दिया। और वहीं पे Shahjahan ने अपने रिमेनिंग जो ईयर थे वो जो है निकाले और 1666 में Shahjahan की क्या हो गई, डेथ हो गई, ठीक है।
एक क्वेश्चन है अपनी बुक में कि Shahjahan का ये जो रूलिंग पीरियड था इसका डिस्क्रिप्शन किसने किया था? तो फ्रेंच ट्रेवलर बर्नियर और इटालियन ट्रेवलर मनुची, इन दोनों ने ये जो सब डिस्क्रिप्शन दिया था, तो इन दो के नाम भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट जो अपना रूलर था वो था Aurangzeb, और Aurangzeb था उसने ऑलमोस्ट 49 ईयर जो था वो रूल किया था। और ये इसने बहुत सारी जो थी वो क्या की थी, अपने लड़ाइयाँ लड़ी, और इसने जो Mughal Empire था उसको उसके जो सबसे बड़े मतलब लार्ज एरिया पर क्या किया, एक्सपांड भी किया। मतलब Mughal Empire जो था वो सबसे बड़ा किस समय था, Aurangzeb के समय था। Aurangzeb जो था वो सन और सक्सेसर हो गया किसका, Shahjahan का। हालांकि Shahjahan ने इसको सक्सेसर नहीं चुना था, इसने अपने बाकी सारे भाइयों को मार के अपने पिता को जो था वो जो Shahjahan था उसको मतलब जेल में, जेल में तो क्या कहेंगे, फोर्ट में बंद कर कर खुद का कोरोनेशन करवाया था। किसमें, 1658 में, ठीक है। तो कोई तकलीफ नहीं इसके बारे में। अब इसका किंगडम एक्सपांशन देखते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि इसने अपना जो किंगडम था और बहुत बड़ा बढ़ाया था। तो ही defeated the rulers of Assam, Marwar, Kutch, Bihar, Rangpur और कामरूप, ये सब जगह इसने क्या किया, रूलर्स जो थे उन सबको डिफीट किया था। और जय सिंह जो था उसको गवर्नर ऑफ दक्कन बना दिया, जहाँ का ये खुद पहले क्या था, गवर्नर या वाइसराय था। तो देखो ऐसा कुछ बुक में लिखा हुआ है कि इसके जो 49 थे, 49 ईयर का जो रूलिंग पीरियड था उसके हाफ टाइम पीरियड इसने क्या किया, नॉर्थ की तरफ रूल किया, और रिमेनिंग हाफ जो था वो इसने साउथ की तरफ क्या किया था, रूल किया था। जब ये नॉर्थ की तरफ रूल कर रहा था उस समय जो साउथ का जो सारा था वो कौन संभालता था, जय सिंह संभालता था। एक ट्रीटी हुई थी जिसके बारे में आपको याद रखना है, ट्रीटी ऑफ पुरंदर। अब ट्रीटी ऑफ पुरंदर जो है वो बेसिकली किस किस के बीच में हुई थी, शिवाजी और जय सिंह के बीच में, ठीक है। और शिवाजी ने जब उसको लगा कि भाई ये अपन ये सब तो इससे वॉर नहीं हो पाएगी इतना, तो उन्होंने क्या किया कि ट्रीटी साइन की। और इस ट्रीटी ये कब हुई थी, 1665 में, जिसने शिवाजी ने 23 फोर्ट्स जो थे वो Aurangzeb को दे दिए थे और 12 फोर्ट्स जो थे वो खुद ने रखे थे। और साथ में जय सिंह ने शिवाजी को Aurangzeb से बात करने के लिए मनवा भी लिया था कि आप जाके उससे बात करो, बाकी का पॉलिटिक्स का जो क्या करना है, ठीक है। तो ये सब ट्रीटी ऑफ पुरंदर के अंडर में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो जो ट्रीटी साइन हुई थी उसमें एक ये भी था कि भाई शिवाजी को जो है वो विजिट करना होगा, Aurangzeb के पास जाना होगा, उससे मिलना होगा, और ताकि जो आगे की पॉलिटिकल्स बातें हो सके। लेकिन ये शिवाजी ने ऐसा किया भी, लेकिन Aurangzeb ने उसके साथ अच्छे से बिहेव नहीं किया और साथ में उसे क्या किया, बंदी भी बना लिया था। हालांकि बाद में शिवाजी वहाँ से भाग गए थे, ठीक है। एक और याद रखना, Aurangzeb ने जो है बीजापुर और गोलकोंडा इन दो जगह को भी ऑक्यूपाई किया था, ठीक है। अब Aurangzeb के समय कौन-कौन से रिवॉल्ट हुए वो भी आपको पता करने हैं। तो Aurangzeb के समय एक तो जाट ने रिवॉल्ट किया था, गोकुल के अंदर, ठीक है। और एक सतनामीज ने रिवॉल्ट किया था, विद्रोह किया था। और एक सिख गुरु जो तेग बहादुर थे उन्होंने भी क्या की, Aurangzeb के खिलाफ आवाज़ उठाई थी और इसीलिए उनको क्या कर दिया, मरवा भी दिया था। कुछ और पॉइंट है जो अपन को Aurangzeb के बारे में याद रखने हैं। एक तो ही banned the construction of new Hindu temple, जो नए मंदिर नहीं बना सकते थे इसके टाइम पीरियड में। और कुछ टाइम बाद में उसने कहा कि जो पुराने मंदिर उनको रिपेयर भी नहीं कराना है। और फिर ये और बुरा हुआ और उसने कहा जो पुराने जो मंदिर बने हुए थे उनको वो डिस्ट्रॉय भी करने लग गया। अकबर ने जो आपको पता है जजिया जो था वो बिल्कुल ही बंद करवा दिया था, इसने वापस री इंट्रोड्यूस करवाया जजिया। और हिंदू जो ट्रेडर्स थे उनको और एक्स्ट्रा जो था वो 5% एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ता था, ठीक है। He stop the practice of Jharoka Darshan and music, जो अकबर के समय बहुत चलन में थी, ये सब उसने बंद करवा दिया था, ठीक है। तो ये कुछ पॉलिसी जो थी वो एंटी अकबर पॉलिसी थी, आप ऐसा समझ सकते हैं। Aurangzeb की जो डेथ थी वो 1707 में अहमदनगर में हुई थी। तो ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन है, पहले आप ये नोट कर लीजिए फिर अपन आगे बढ़ते हैं। तो जो इतना बड़ा Mughal Empire था Aurangzeb के बाद उसका क्या हुआ? तो जो Aurangzeb के बाद जो नेक्स्ट एम्पायर बना वो था बहादुर शाह फर्स्ट, और वो जो था सेवनटीन सेवेंटी, 1707 में क्या बना था, एम, मतलब उसने बादशाह बना और उसके सिर्फ 4 या 5 साल उसने शासन किया और 1712 में उसकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। अब 1712 से 1757 ये जो टाइम था वो Mughal Period का जो था उसमें बस एक दूसरे के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी होती थी, एक दूसरे का असिस्टेशन होता रहता था, एक दूसरे को मरवा डाल, मरवा डाल दिया जाता था। नोबल्स जो थे वो क्या करते थे, ऐसे राजा बना देते थे, बोले तो बादशाह बना देते थे जो उनके सिर्फ पपेट की तरह काम करते थे। और धीरे धीरे जो Mughal Empire था वो वापस क्या होने लगा, बिखरने लगा। एक पॉइंट जो आपकी बुक में और दे रखा है वो आपको याद रखना है कि 1611 में ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, अ, उसने सूरत में जो था अपना रिप्रेजेंटेटिव भेजा था, किसके, बहादुर शाह फर्स्ट के, अ, कोर्ट में। और बोलते हैं कि उस समय एक क्रिश्चियन लेडी थी, उसका बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट रहता था बहादुर शाह जफर के कोर्ट में, जिसका नाम था जूलियन डियास डिकोस्टा, और उसका कुछ और निकनेम भी है, खातूम, बीबी, फिदवी दुआगो, जूलियना, ठीक है। और ऐसा बोलते हैं कि वो उसका इम्पैक्ट भी बहुत रहता था और उसने हमेशा पोर्तुगीज के इंटरेस्ट में क्या की थी, बात की थी। ये सब अपने Mughal Empire के बारे में थे। तो जो 6 रूलर थे वो सब अपन को अच्छे से स्टडी करने हैं। सबसे पहले कौन था, बाबर, बाबर के बाद में कौन था, हुमायूं, हुमायूं के बाद में कौन था, अकबर, अकबर के बाद में कौन था, Jahangir, Jahangir के बाद में कौन था, Shahjahan, Shahjahan के बाद में कौन था, Aurangzeb, ठीक है। और ये के बाद में अपन को याद नहीं रखना है, मतलब उनके बारे में डिस्क्रिप्शन नहीं, बस ये याद रखना है Aurangzeb के बाद बहादुर शाह फर्स्ट जो था वो क्या बना था, बादशाह बना था। और इस सबसे लास्ट जो Mughal Empire का रूलर था वो बहादुर शाह सेकंड, जिसको बहादुर शाह जफर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और अब आप ये पहले एक नोट कर लीजिए, फिर अपन करते हैं Mughal Empire के समय एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। एडमिनिस्ट्रेशन ड्यूरिंग Mughal Period, तो देखते हैं Mughal Adminstration कैसा था। तो मुगल जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बेसिकली मिक्सचर था इंडियन और फॉरेन सिस्टम का, ठीक है। जो कुछ की पॉइंट है उसके ये है कि जो बादशाह या जो एम्पीरियर होता था वही सबसे बड़ा हेड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन होता था और वही सुप्रीम पावर, या ऑलमोस्ट हमेशा ऐसा ही रहा। वकील ए मुतलिक, जिसको आम भाषा में अपन वजीर कह सकते हैं, वो सेकंड बिगेस्ट ऑफिसर हुआ करता था, ठीक है। सदर मीर ए साम जो था वो प्राइम मिनिस्टर होता था और इसे जो था अपने हेड ऑफ फाइनेंस भी समझ सकते हैं। एक जो आपने ये पहले भी सल्तनत पीरियड में भी देखा था कि जो एडमिनिस्ट्रेशन था जो फिर प्रोविंसेज में डिवाइड हो रखा था और प्रोविंसेज जो था उनको सूबा भी कहते थे। और एक आपको यह याद रखना है कि अकबर के समय 15 प्रोविंसेस थे जो Aurangzeb के समय बढ़कर कितने हो गए, 21, ठीक है। ये आपको याद रखना है। एक, एक जो ये प्रोविंसेज और सूबा जो होते थे उनका जो हेड होता था उसे निजाम या सूबेदार कहते थे। प्रोविंसेज को फिर डिवाइड किया जाता था डिस्ट्रिक्ट में, जिसको सरकार भी बोला जाता था, और हेड ऑफ डिस्ट्रिक्ट और हेड ऑफ सरकार जो होता था वो फौजदार होता था, ठीक है। और आपको ये भी पता है सल्तनत पीरियड में भी होता था, डिस्ट्रिक्ट जो था वो और आगे डिवाइड होता था किसमें, प्रगना में, ठीक है। आ, कुछ और अपने बारे में दे रखा है, जैसे फौजदार आपको पता है हेड ऑफ क्या थे, सरकार और डिस्ट्रिक्ट थे। एक अमल गुजर जो थे वो क्या थे, वेयर हाउस कीपर थे। और ये जो थे बिट्टू कुची जो थे ये असिस्टेंट हुआ करते थे। एक सिकदर जो थे वो हेड ऑफ पारगना जो भी जो अपने डिस्ट्रिक्ट के सब लेवल थे, जिसको सिख भी बोलते थे, इसलिए उनके हेड को सिकदर कहते थे। ये अपन सल्तनत पीरियड में देख चुके हैं। अमील हुआ करते थे जो बेसिकली क्या थे, मुंशी थे, ठीक है। एक फुटदार नाम से दे रखा है जो ट्रेजरी संभालते थे, इन्हें पट्टादार भी कहते थे। एक कुनुंगो जो थे वो ऑफिसर थे, पटवारी जितने भी थे उनका हेड हुआ करता था, ठीक है। तो ये कुछ नाम और दे रखे हैं। एक और अपन देख लेते हैं कि मिलिट्री सिस्टम कैसा था। तो जो, जो बादशाह होता था वही मिलिट्री का सबसे बड़ा हेड होता था, ठीक है। एक आर्मी में मनसबदारी सिस्टम होता था जिसे रैंकिंग सिस्टम कहते हैं, और ईच मनसबदार जो था वो खुद अपनी आर्मी रख सकता था। उसमें जो कितनी आर्मी रख पाएगा ये उसके रैंक पे डिपेंड करती थी, और वो उस आर्मी में जो लोग था उसको खुद रिक्रूट करता था, उनको ट्रेनिंग देता था, उनको सैलरी देता था, ठीक है। मनसब जो थे उनको डेजिग्नेशन देने के लिए दो चीजें यूज की जाती थी, जिसको कहते हैं जात और सवर।
जात जो था वो नंबर ऑफ ट्रूप्स के बारे में बताता था कि भाई उस मनसब के अंडर में कितने ट्रूप्स काम करते हैं, और सवार जो थे वो नंबर ऑफ फोर्सेज को बताते थे। जिसकी मनसब या रैंकिंग जितनी हाई होती थी वो उतना ही बड़ा क्या होता था, मनसबदारी सिस्टम में आदमी होता था। जैसे जनरली आपने जब अभी अपन ने पढ़ा था तो सुना था कि Jahangir जो था उसको 12,000 मनसबदारी सिस्टम में 12,000 मनसब दिए गए थे, तो बोले तो वो हायर रैंकिंग में था। वैसे किंग के बाद में जो युवराज वगैरह होते थे उनके मनसब ज़्यादा ही हुआ करते थे, ठीक है। तो इसके साथ में अपना मुगल जो एम्पायर था वो पूरा कंप्लीट हो गया, और साथ ही साथ में अपन ने Mughal Empire का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो भी कंप्लीट किया। बहुत ही सिंपल टॉपिक था, उम्मीद करूंगा कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब लोग इसकी अच्छे से नोट करके इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। तो उम्मीद करूंगा कि आप लोग खूब खुश रहेंगे, खूब मस्त रहेंगे और खूब सारा हार्डवर्क करेंगे। Thank you for watching.